हेलो दोस्तों, नमस्कार। अपने इस यूट्यूब चैनल पे मैं आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग को पता है कि जल्द ही इसी मतलब आने वाले 27 सितंबर को bpsc ने Polytechnic Lecturer Recruitment के लिए एग्जाम की डेट को निर्धारित कर दिया है। यानी हमारे पास मुश्किल से सात आठ दिन और बचे हैं जो कि हम तैयारी में लगा सकते हैं। और जब से ये डेट डिसाइड हुई, बहुत लोग थोड़े से डिस्टर्ब भी हैं, परेशान भी हैं और बहुत लोग जोश में भी हैं तैयारी करने के लिए। तो ये जोश बनाए रखिए, बहुत अच्छी बात होगी। साथ ही साथ में लोगों के मन में डाउट ये है कि चलो गेट का पढ़ने से टेक्निकल पार्ट की जो तो जो तैयारी है वो हो जाएगी, लेकिन क्या गेट मैथ्स का ही पढ़, मैथ्स भी गेट का ही पढ़ने से हो जाएगा? तो नहीं। bpsc के एग्जाम में मैथ्स को केवल और केवल गेट के previous year question सॉल्व करने से मुझे नहीं लगता कि हो पाएगा। इस, अ, इसीलिए कई लोग ये कह रहे थे कि जो कम से कम लास्ट ईयर, अभी अभी लास्ट ईयर नहीं, इसी ईयर में कुछ महीने पहले असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्जाम हुआ था, उसमें भी मैथ्स के इतने ही क्वेश्चन थे, वेटेज इतना ही था कि 80 में से 30 क्वेश्चन जो है केवल मैथ्स के थे। तो उसका भी पेपर मिल जाए तो उनके लिए आसानी हो जाएगी, उसे एज ए मॉडल पेपर वो कंसीडर करेंगे और मॉडल पेपर कंसीडर करके वो लेक्चरर की तैयारी कर सकते हैं। तो इसी कड़ी में आज मैं आप लोग के सामने एक मैथ्स का क्वेश्चन जो ट्वेल्थ अप्रैल को एग्जाम हुआ था इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग के लिए Assistant Professor Recruitment में, तो उसके मैथ्स का क्वेश्चन लेके आप लोग के सामने हाजिर हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले ये बात भी मैं मेंशन करूंगा कि जो ब्रांचेज वाइज मैथ का सिलेबस है वो अलग-अलग है। गेट की साइट पे भी आप देख सकते हैं कि सिविल का मैथ्स कुछ और है, इलेक्ट्रिकल का मैथ्स कुछ और है। काफ़ी चीज़ें कॉमन है, लेकिन फिर भी उसमें वेटेज जो दिया जाता है वो अलग-अलग है। तो ये हर ब्रांच वाले अपना समझेंगे। इसी ब्रांच का मैं आपके साथ अभी शेयर कर रहा हूँ। अगर ज़रूरत पड़ेगी तो आप लोग अगर कमेंट बॉक्स में कहते हैं तो मैं दूसरे ब्रांचेस के भी पेपर इकट्ठा करके जल्द से जल्द उसको इस चैनल के माध्यम से शेयर करना कर दूंगा। तो अभी आप देख सकते हैं दोस्तों आपके स्क्रीन पे मैथ्स का क्वेश्चन है और ये मैथ्स मैं फिर से बता रहा हूँ, असिस्टेंट प्रोफेसर bpsc के द्वारा कंडक्ट कर, कराए गए एग्जाम असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए इसी ब्रांच के लिए है। दूसरे ब्रांच के लिए भी ये काम करेगा, लेकिन दूसरे ब्रांच में दिक्कत यही हो जाएगी कि उनका सिलेबस थोड़ा चेंज है, तो वेटेज जो ECE को मिलता है वो उनका वेटेज दूसरे दूसरे टॉपिक में ज़्यादा मिलेगा। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और देखते हैं सबसे पहला क्वेश्चन क्या है। तो आप देख पा रहे हैं कि पहला क्वेश्चन कैलकुलस पार्ट से आया हुआ है और वो है if u is equal to this, आप ये स्क्रीन पे देखें, u is equal to sine inverse x by y then plus tan inverse y by x then x d u by d x plus y d u by d u by d y will be. Euler's theorem से ये क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं। तो इसका आंसर, uh, ये पर जीरो सही है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। If U is equal to this and then इतना is equal to क्या है, ये भी देखिए यूलर इक्वेशन से ही है, लेकिन इसमें थोड़ी, अ, आगे आ जाइए, इसका आंसर साइन टू you ना हो गया, चूंकि bpsc ने ये साइन टू you he answer दिया है जो कि ऑब्जेक्शनेबल है, इसका आंसर टेन यू होना चाहिए, ऑब्जेक्शनेबल है। देखते हैं कि bpsc इसको करेक्ट करती है कि नहीं, अपने आंसर की में उसने साइन टू you दिया है। तीसरा, for the function f x y x square is equal to x cube plus y cube minus three a x y, क्या क्या होगा। इसमें मैक्सिमा मिनिमा का ये क्वेश्चन है, अ, बहुत ही इजी है, अगर आप मैथ्स में पढ़े होंगे कि कैसे उसको d y by d x या d f by d x d को जीरो करके हम इक्वेट करके देखते हैं, तो कुछ कंडीशंस होती हैं मैक्सिमा मिनिमा की, उसमें दे रखा है। तो इसमें बी वाला सही है कि f x y will have a minimum at a a if a is positive and maximum at a a if a is negative. Next fourth question पे देखेंगे, for an analytic function the imaginary part is v is v is equal to this then the real part is. ये भी देखिए आप, हाँ, कॉम्प्लेक्स वेरिएबल क्वेश्चन जो पा-, का पार्ट है उसमें भी हम, अ, रियल और इमेजिनरी पार्ट निकालते हैं, तो वहां से आप देख लीजिएगा। For, for what value of lambda the system of linear equation this has no solution. देखिए मैट्रिक्स अलजेब्रा को बहुत ज़्यादा वेटेज दिया गया है, मैट्रिक्स से, अ, आप देखेंगे कि आगे बहुत सारे क्वेश्चंस मिलेंगे, तो इसमें भी मैट्रिक्स वाले में भी कुछ कंडीशंस होती हैं कि जीरो सोल-, नो सोल्यूशन होने के लिए क्या कंडीशन है, इनफाइनाइट सोल्यूशन होने के लिए क्या कंडीशन है और यूनिक सोल्यूशन होने के लिए क्या कंडीशन है, उसको जरूर याद रखिएगा। ये क्वेश्चन तो कम से कम आना ही आना है। द वैल्यू ऑफ दिस, ये इंटीग्रे-, इंटीग्रेशन, वेक्टर इंटीग्रेशन या ट्रिपल इंटीग्रेशन की तरफ जाएंगे तो आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आएगा, और बाद में मैं समरी भी बता दूंगा कि किधर किधर से क्वेश्चन आए। तो सॉल्यूशन ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन, देखिए डिफरेंशियल इक्वेशन का सॉल्यूशन है, इसमें सी एफ पी आई वगैरह जो कैलकुलेट करके कैलकुलेट करते हैं उससे आप निकाल लीजिए। For the equation this Wronskian determinant is, Wronskian थोड़ा सा हम लोग कभी इसी के सिलेबस में नहीं पढ़ते, लेकिन वो आया हुआ था। और अच्छी बात यह है कि रॉन्गसियन में माइनस वन और वन, bpsc ने इसको वन आंसर दिया है, लेकिन ये ऑब्जेक्शनेबल ये भी है बहुत सारे लोग, क्योंकि मैथ्स के एक्सपर्ट बता रहे हैं किसी का वन किसी का माइनस वन भी होता है। फिलहाल मैथ्स के क्वेश्चन एज इट इज नहीं आने वाले हैं, आपके लिए भी बदल के आएगा। वेटेज पे ध्यान रखिए कि किन चैप्टर से ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं। प्रोबेबिलिटी को बहुत ज़्यादा फोकस किया गया है और डिटर्मिनेंट को बहुत ज़्यादा फोकस किया गया है। आगे देखते हैं, the solution of Cauchy Euler equation, ये यूलर इक्वेशन दे दिया है, उसके बाद उसका सोल्यूशन के ऑप्शंस हैं, उसमें से एक आपको सही फाइंड आउट करना है। फिर टेंथ नंबर पे है डाई इज थ्रोन प्रोबेबिलिटी, प्रोबेबिलिटी का कि a die is thrown thrice, a success is, is getting one और six on a toss, mean and variance of the number of success are. इसमें प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट नहीं करना है, बता दिया कि ये, ये इवेंट में सक्सेस माना जाएगा। अब बताइए कि मीन और वेरिएंस क्या है। उसके बाद इलेवेंथ नंबर पे है, in an examination taken by 500 candidates the average and standard deviation of mark obtained normally distributes, normally distributed are 40% and 10% approximately.
The number of candidate will pass if 50 is fixed as a minimum is. अब इसमें भी आपको बताना है कि क्या होगा, कितने बच्चे पास होंगे, ये क्राइटेरिया दिया गया है। उसके बाद जो है नेक्स्ट आ जाइए ट्वेल्थ नंबर पे, the diameter X of an electric cable is assumed to be continuous variable with probability density function this mean and variance of the distribution are. ये क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, इसका आंसर जो है ए होगा। देखिए आंसर जो इस पर टिक किया गया उस पर मत जाइए, क्योंकि आंसर ये जो जब भी क्वेश्चन सॉल्व किया गया होगा तब का आंसर है, ये ये वेरीफाइड आंसर्स नहीं है जो टिक किए गए हैं। हाँ, उसमें से कौन सा सही कौन सा गलत है वो यहाँ पे है, और वो बताने का कोई मतलब भी नहीं है क्योंकि एज इट इज यही क्वेश्चन नहीं आने वाले हैं। आपको ये ध्यान रखना है कि किन चैप्टर से क्वेश्चन को ज़्यादा टच कर रहा है। आइए थर्टीन नंबर पे देखते हैं, the probability that a leap year will have 53 Sunday, leap year 53 Sunday हो, इसकी क्या प्रोबेबिलिटी, ये भी प्रोबेबिलिटी को टच किया। चौथा, the record show that the probability of high barometric pressure is 0.82 and the probability of rain in high barometric pressure is 0.20. The probability of rain given high barometric pressure is, इसमें भी देखिए ये बायस थ्योरम से जो प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट करते हैं वो हो गया है। फिफ्टींथ पे है मीन एंड टू और mean of two batsman A and B are X A this and X B, X B is equal to 46, their coefficient of variations are, coefficient of variations are 0.37 and 0.26 respectively, then which of the following is correct? तो वेरिएंस क्या बताता है, वेरिएंस ज़्यादा होगा तो वो ऐसे फैल के आएगा और कम होगा तो वो ऐसे फैल के आएगा, तो जिसका कम ये होगा वो जो है ज़्यादा कंसिस्टेंट होने वाला है। तो इस आधार से आप देखेंगे कि डी वाला आंसर इसका सही है। नेक्स्ट आइए थोड़ा जल्दी जल्दी देखते हैं। The, the number of linearly dependent solution corresponding to lambda is equal to two and lambda is equal to eight of the matrix. ये भी देखिए मैट्रिक्स अलजेब्रा से आ गया। मैट्रिक्स अलजेब्रा से अच्छे खासे क्वेश्चन आए, प्रोबेबिलिटी से अच्छे खासे क्वेश्चन आए हैं। फिर ले जो सात सेवनटीन नंबर पे है, let P an orthogonal matrix then inverse of, then inverse of P does not exist, P inverse इतना, P inverse exist and P inverse is also orthogonal. तो ऐसे करके आपको मैट्रिक्स की प्रॉपर्टीज भी जरूर याद रखनी है, जो भी sixteen seventeen eighteen types of, uh, वो होते हैं मैट्रिक्स होते हैं, और साथ ही साथ में उनकी जो प्रॉपर्टीज हैं वो जरूर याद रखनी है आपको। गिवन द मैट्रिक्स दिया हुआ है यहाँ पे, और algebraic multiplicity and geometric multiplicity यहाँ पे पूछ लिया है। ये थोड़ा टॉपिक हम लोग इसी में नहीं पढ़ते, लेकिन म-, इसको आप ध्यान में रख लीजिएगा। उसके बाद if F X is equal to this then value of log E one point one, इसमें correct to four decimal places, इसमें भी जो होगा टेलर इक्वेशन का यूज करके हम इसको अप्रॉक्सीमेट वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं टेन तक। फिर उसके बाद आ जाइए बीसवां, if F X is equal to इतना देन, ये क्वेश्चन कहाँ से आया, ये थोड़ा सा मुझे कंफ्यूजन है, लेकिन ये भी एक इस प्रकार का क्वेश्चन था। Twenty one, if F X is equal to this, मतलब एक फंक्शन दे रखा है, then using Taylor series the value of F eleven by ten will be. ये क्वेश्चन इसमें गलत है, आंसर इसका होगा 3.511। इसको भी टेलर सीरीज से आपको सॉल्व कर लेना है। थोड़ा सा अगर आप स्मार्टली सॉल्व करेंगे तो ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा। लेकिन हाँ, एग्जाम में ये भी है कि आपके पास टाइम बहुत ज़्यादा नहीं है, विद इन 2 आवर्स आपको ये करना है और 2 आवर्स में 50 टेक्निकल भी है, 30 ये भी है। नेक्स्ट हमारे पास जो क्वेश्चन 22 है, द वैल्यू ऑफ दिस, इसका वैल्यू बताना है, अप्रोक्सीमेट लिमिट थ्योरी से आपको ये भी बताना है। सॉरी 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 23 में आ जाइए, वेक्टर कैलकुलस से है, जिसमें if R is equal to then then curl R क्या होगा, कर्ल आर की वैल्यू क्या होगी वो पूछा गया है। ट्वेंटी फोर्थ नंबर पे a is a constant vector and r is equal to इतना, then divergence of A curl A cross R and curl A cross R are given by. Curl और डाइवर्जेंस तो कैलकुलेट करने आता होगा, वहाँ से निकल जाएगा। ये देखिए प्रॉपर्टी है, फिर वहाँ से यहाँ से वेक्टर कैलकुलस, वे, हाँ वेक्टर कैलकुलस पे भी आप ध्यान रखिए, कर्ल्स डाइवर्जेंस क्या होते हैं, ग्रेडियंट क्या होते हैं और उनके डिफरेंट जो रिलेशंस हैं आपस में वो भी याद रखना है, तो उस पर भी फोकस जरूर करिएगा कि ग्रेड यहाँ पे हो गया डाइवर्जेंस ऑफ फाई एफ, तो ये इज गिवन बाय, जहाँ फाई कांस्टेंट माना जाएगा यहाँ पे, वे-, मतलब वेक्टर, अ, स्केलर माना जाएगा, तो ये इसमें कौन सा सही है ये पूछ, पूछ लिया है। उसके बाद 26 पे है the work done in moving a particle in the force field F is equal to इतना along the straight line from 0 to इतना, 0 टू इतना, तो पहले आपको वेक्टर कैलकुलेट करना है कि किस डायरेक्शन में भेजा जा रहा है, उसके बाद डॉट प्रोडक्ट कर देना है। फिर आगे देखिए 27 नंबर पे S is a close surface, N is a outward drawn normal to the S and V is the volume enclosed by S, then ये इंटीग्रेशन दे दिया, double integration is equal to surface integration के लिए आपको बताना है यहाँ पे, ये थोड़ा सा यहाँ पे गलत लग गया है, अ, इसका आंसर जो होगा वो थ्री वी होगा, थ्री वी होगा, ये एन से कोई कंफ्यूज हो गया मतलब एग्जाम के टाइम में, तो ऐसा करना नहीं है, थ्री वी होगा, आगे देखेंगे। ट्वेंटी एट्थ पे है if A and B are square matrix of the same order N then A B minus B A is given by. अब इसको आपको क्वेश्चंस को सॉल्व करना है कि कैसे दिया जाएगा, तो वो भी आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। नहीं समझ में आ रहा तो एक मैट्रिक्स ले लीजिए और मैट्रिक्स लेने के बाद आप उसको कैलकुलेट करके देखेंगे कि कौन सा ट्रेसेस मतलब जो मेन डायगोनल के एलिमेंट है उनका एडिशन, तो उस हिसाब से इसको कैलकुलेट करिए। नेक्स्ट आप देखेंगे ट्वेंटी नाइन्थ पे है द वैल्यू ऑफ ई की power Z D Z divide by Z minus two. ये भी कॉम्प्लेक्स वेरिएबल का क्वेश्चन है, अब सॉल्व होगा कि नहीं होगा ये कॉम्प्लेक्स वेरिएबल का क्वेश्चन है। इसमें भी हम देखते हैं जो लिमिट की, इस लिमिट के अंदर वो आ रहा है कि नहीं, पोल्स वगैरह कौन से कंसीडर करने हैं कौन से नहीं कंसीडर करने हैं। थर्टी और लास्ट क्वेश्चन ये है कि if in the function f z is equal to one by z e की पावर जेड माइनस वन, तो पोल्स कहाँ कहाँ लाई करेंगे। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे, ये थर्टी क्वेश्चंस थे, उसके बाद टेक्निकल शुरू हो गए। तो आज के इस वीडियो में हम केवल मैथ्स का ही क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। और ये फिर से मैं आप लोग को बता दूँ कि ये ECE के लिए था, और वो भी इसी को इसी के लिए था, वो भी असिस्टेंट प्रोफेसर का, जो कि लेटेस्ट इसी असिस्टेंट प्रोफेसर जो लेटेस्ट कंडक्ट कराया गया था BPSC की तरफ से। तो हम इसको एग्जैक्ट तो नहीं ले सकते, मॉडल पेपर की तरह कंसीडर कर सकते हैं कि ये लेक्चरर में भी, भी कुछ ऐसा ही होगा। हाँ, मैं ये मानने के लिए तैयार हूँ कि इसमें जो मैथ्स के क्वेश्चन का लेवल था, कुछ क्वेश्चन तो काफ़ी ईजी थे, लेकिन कुछ क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा टफ भी थे। तो हो सकता है कि लेक्चरर वाले में इस लेवल को थोड़ा सा डिक्रीज किया जाए। तो बाकी अपनी तैयारी उसी आधार से शुरू करिए। मैथ्स का अच्छा खासा वेटेज है, तो किसी भी आ, हमको लगता है, मैं तो मेडिजी के क्वेश्चन बुक को प्रेफर किया था। अगर आप भी ऐसे ही किसी अच्छी कोचिंग के बुक को, मैथ्स के बुक को, अपनी ब्रांच के मैथ्स के बुक को प्रेफर करें तो आपको फ़ायदा होगा। उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको थोड़ी बहुत हेल्प मिली होगी। अगर हेल्प मिली है तो वीडियो को लाइक करें तथा साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जिनको अभी तक इसके मैथ्स के क्वेश्चन का आइडिया नहीं था उनको आइडिया मिल सके। Thank you very much for watching this video.